So good morning students तो आज आपके सामने जो हम टॉपिक लेके आए हैं उस टॉपिक का नाम है semi conservative method of DNA replication. Semi conservative method of DNA replication. तो इसके इसको सेमी की डीएनए की जो रेप्लिकेशन semi conservative का मतलब क्या होता है, आप सभी ये जानते हैं कि जब भी डीएनए की रेप्लिकेशन होती है तो डीएनए का एक स्ट्रैंड जो होता है वो पेरेंटल होता है और डीएनए का जो एक स्ट्रैंड है, जब भी डीएनए रेप्लिकेशन होगी तो एक स्ट्रैंड पेरेंटल बनेगा, एक स्ट्रैंड पेरेंटल पहले से ही होता है और उसके कॉम्प्लीमेंट्री हमेशा डॉटर स्ट्रैंड बनता है। तो मतलब जो भी नया डीएनए बनता है उसके अंदर एक स्ट्रैंड पुराना होता है पेरेंट का, पेरेंट स्ट्रैंड होता है, और दूसरा नया स्ट्रैंड जो बनता है उसको हम बोलते हैं डॉटर स्ट्रैंड। तो क्योंकि आधा डीएनए इसमें पेरेंट, आधा स्ट्रैंड डीएनए का है, पेरेंट डीएनए का है और आधा है न्यू डॉटर का, तो इसलिए इसमें ऐसे मेथड को हम क्या बोलते हैं, semi conservative method of DNA replication बोलते हैं। तो ये प्रूव किसने किया था, हम सभी जानते हैं कि Messelson and Stahl experiment semi conservative method of DNA replication को प्रूव करता है। बट एक और ऐसा एनसीईआरटी में एक्सपेरिमेंट दिया है जिसको uh, बहुत कम uh, मतलब पढ़ा जाता है और कम इग्नोर, उसको इग्नोर किया जाता है मोस्टली। तो ये एक्सपेरिमेंट था टेलर्स एक्सपेरिमेंट। तो टेलर्स एक्सपेरिमेंट भी प्रूव करता है कि डीएनए की रेप्लिकेशन क्या होती है, semi conservative होती है। और इन्होंने, टेलर ने अपना एक्सपेरिमेंट जो है ये परफॉर्म किया था on the root tip cells of Vicia faba, और ये एनसीईआरटी में गिवन भी है, एक्चुअली हमारे सामने एनसीईआरटी में ये गिवन भी है, लिखा हुआ है Vicia faba, जिसको हम कॉमनली जानते हैं फाबा बीन्स के नाम से। तो इनकी रूट टिप सेल्स पे ये एक्सपेरिमेंट हुआ था। तो एक्चुअली इस एक्सपेरिमेंट में हुआ क्या था ये हमें देखने की ज़रूरत है। तो देखिए इसमें हम इसको डायग्रामेटिकली मेथड से पढ़ने की कोशिश करेंगे, बहुत ही सिंपल है ये। तो इस एक्सपेरिमेंट के अंदर जो देखिए रूट टिप सेल को जब ग्रो किया गया, सबसे पहले रूट टिप सेल्स को ग्रो किया गया रेडियो एक्टिव थिमिडिन के अंदर, मतलब रूट टिप सेल्स को ग्रो किया गया रेडियो एक्टिव थिमिडिन के अंदर, रेडियो एक्टिव थिमिडिन।
मीडियम के अंदर रूट टिप सेल्स को ग्रो किया गया। तो रूट टिप सेल्स के अंदर जो क्रोमोसोम होंगे वो लेबल हो जाएँगे इस आइसोटोप से, इस रेडियो एक्टिव थिमिडिन, थिमिडिन से वो क्या हो जाएँगे, लेबल्ड हो जाएँगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर रेडियो एक्टिव थिमिडिन जो है इस क्रोमोसोम से, क्रोमोसोम के अंदर जो डीएनए है इसे अटैच कर चुका है। देखिए तो ये आपकी क्या है, देखो यहाँ पर ये रूट टिप सेल के अंदर जो ये जो क्रोमोसोम है उनकी ये क्रोमेटिड्स हैं। आप देख सकते हैं इस डायग्राम में ये क्रोमेटिड्स हैं। और जैसे कि हम जानते हैं कि जो क्रोमोसोम होता है वो बेसिकली डीएनए से ही बनता है, DNA plus histone plus non histone protein से बनता है। तो, तो रेडियो एक्टिव थिमिडिन से इसको हमने रूट टिप सेल्स को ग्रो किया था। तो रूट टिप सेल्स जो फाबा बीन्स की हैं, root tip cells of faba beans हमने यहाँ पे यूज की है, जो कि बेसिकली हमने ग्रो की है रेडियो एक्टिव थिमिडिन मीडियम के अंदर। तो इन द नेक्स्ट स्टेप अब होगा क्या, अब हमने ग्रो तो कर दिया देखिए उसको, अब इसके बाद हमने क्या करना है, सेकंड जनरेशन। तो आपने देखा कि फर्स्ट जनरेशन में, ये फर्स्ट जनरेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर, तो फर्स्ट जनरेशन के अंदर जो भी क्रोमेटिड्स हैं यहाँ पर आप देख रहे हैं, क्रोमोसोम की जो क्रोमेटिड्स हैं, दोनों क्रोमेटिड्स में, दोनों ही क्रोमेटिड्स क्या हैं, लेबल्ड हैं, रेडियो एक्टिव लेबल्ड हो चुकी हैं। आप देख रहे हैं जिसको हमने यहाँ पर डॉट शेडेड डायग्राम हमने यहाँ पे दिखाया है एक्चुअली। तो रेडियो एक्टिवली ये दोनों क्रोमेटिड्स क्या हो चुकी हैं, लेबल्ड हो चुकी हैं, इस रेडियो एक्टिव थिमिडिन से ये लेबल्ड हो चुकी हैं, क्योंकि हमने रूट टिप सेल्स को ग्रो किसमें किया है, रेडियो एक्टिव कंपाउंड के अंदर ग्रो किया है। नाउ अब हमने सेकंड जनरेशन की जो सेल्स हैं, सेकंड जनरेशन की जो सेल डिवीजन है वो हमने करवानी है किसमें, नॉर्मल मीडियम के अंदर, मतलब इसमें हम रेडियो एक्टिव थिमिडिन नहीं लेंगे, तो हम रेडियो नॉर्मल मीडियम लेंगे हम। तो जब नॉर्मल मीडियम लेंगे तो अब देखिए होगा क्या, तो जब भी डीएनए रेप्लिकेशन होती है तो दोनों पेरेंट स्ट्रैंड एक दूसरे से क्या हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से दोनों स्ट्रैंड देखिए एक दूसरे से क्या हो चुके हैं, अलग हो चुके हैं, तो दोनों में रेडियो एक्टिव कंपाउंड है। बट क्योंकि अब सेल्स को हम, रूट टिप सेल्स को हम कहाँ ग्रो कर रहे हैं, तो अब हम सेल्स को कहाँ ग्रो कर रहे हैं, नॉर्मल मीडियम में ग्रो कर रहे हैं। तो अब जो भी नया स्ट्रैंड बनेगा उसमें रेडियो एक्टिविटी तो होगी नहीं और ना ही वो रेडियो एक्टिव लेबल होगा। तो जो भी न्यू स्ट्रैंड बनेगा हमारे सामने यहाँ पर, that will be without radioactivity.
तो न्यू स्ट्रैंड विदाउट रेडियोएक्टिविटी। तो पेरेंट स्ट्रैंड जो था हमारे पास, पेरेंट स्ट्रैंड हमारे पास किस, पेरेंट स्ट्रैंड विद रेडियोएक्टिविटी था, parent strand with radioactivity. Parent chromatid जो था वो रेडियोएक्टिविटी के साथ था, बट क्योंकि जो नया स्ट्रैंड है डीएनए में, अब क्योंकि हमने सेल को यहाँ पे कहाँ ग्रो किया है, नॉर्मल मीडियम के अंदर ग्रो किया है, तो न्यू स्ट्रैंड अब हमेशा क्या होगा, विदाउट रेडियोएक्टिविटी। अगर हम फिर से यहाँ पर इसको थर्ड डिवीजन के लिए अलाउ करें तो यहाँ पर अब ये सेकंड जनरेशन है आपकी, this is the second generation, और, और इसको अगर हम फिर से यहाँ पर डिवाइड करने के लिए अलाउ करें तो आपको पता है कि डीएनए के जो दोनों स्ट्रैंड है वो पहले वो अलग हो जाएँगे। देखो ये स्ट्रैंड अलग हो जाएगा ऐसे, ये स्ट्रैंड अलग हो जाएगा, ये स्ट्रैंड अलग हो जाएगा और ये स्ट्रैंड ऐसे अलग हो जाएगा। तो अब जो भी नया स्ट्रैंड बनेगा आपको पता ही है वो क्या होगा, रेडियोएक्टिव फ्री होगा। तो इसके साथ जो डॉटर स्ट्रैंड, डॉटर क्रोमेटिड बनेगा वो ऐसे बनेगा, देखिए यहाँ पे ऐसे बनेगा, यहाँ पे ऐसे बनेगा और यहाँ पर ऐसे बनेगा। तो आप देख रहे हैं कि ये जो एक्सपेरिमेंट है इससे ये साफ प्रूव हो रहा है कि जो जब भी डीएनए replication होती है तो एक स्ट्रैंड जो होता है वो हमेशा पेरेंट स्ट्रैंड होता है। आप जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं ये पेरेंट स्ट्रैंड है, एक स्ट्रैंड हमेशा पेरेंट स्ट्रैंड रहेगा और जो नया स्ट्रैंड बनेगा उसके कॉम्प्लीमेंट्री वो डॉटर स्ट्रैंड होगा। तो पूरी तरह से ये ये डीएनए replication conservative नहीं होती, ये होती है semi-conservative. तो आप यहाँ देख सकते हैं ये पेरेंट स्ट्रैंड है और इसी पेरेंट स्ट्रैंड के कॉम्प्लीमेंट्री जो डीएनए का नया स्ट्रैंड बनता है इसको हम डॉटर स्ट्रैंड बोलते हैं। तो this experiment clearly explains the that DNA replication is semi conservative. Clearly explain कर रहा है कि डीएनए replication क्या होती है, semi-conservative होती है। तो यहाँ पे हम डॉटर स्ट्रैंड इसको लिख देते हैं, this is the daughter strand. तो ये जनरेशन हमारी कौन सी थी, third generation. This is our third generation. तो टेलर का ये जो एक्सपेरिमेंट था ये परफॉर्म किया गया था 1969 के अंदर। सो ये क्लियरली एक्सप्लेन कर रहा है कि डीएनए replication क्या है, semiconservative होती है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और कमेंट सेक्शन में आपके मैं एक एम सी क्यूज़ भी, मल्टीपल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी पूछूँगा, तो आप उसका प्लीज़ आंसर कीजिएगा। और हम नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट वीडियो हम एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे आपको। तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन जरूर बजाइएगा। Thank you very much.